नमस्कार, मैं अमित कुमार, आप देख रहे हैं bihar news network. फिर से हम आ गए हैं एक नए panchayat में। ये panchayat है दमेली, जो धमदाहा प्रखंड के अंतर्गत आता है। ये जो शख्स जिन्हें आप हमारे टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये यहाँ के मुखिया अमित कुमार जी हैं। आइए इनसे जानते हैं, अठारह से उन्नीस माह का कार्यकाल बीत चुका है, इस panchayat में इन्होंने क्या क्या विकास का कार्य किया है, किस प्रकार का किस प्रकार का परेशानियों का सामना करना पड़ा इनको विकास कार्य करने में। रुक करते हैं और बात करते हैं अमित जी से। अमित जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे bihar news network में।
धन्यवाद, नमस्कार। मैं अमित कुमार, ग्राम panchayat दमेली से। मैं विगत 2002 से जब से पंचायती राज व्यवस्था लागू हुआ है तब से अभी तक मैं मुखिया हूँ। और सरकार की जो भी बिहार सरकार, राज्य सरकार और केंद्र प्रायोजित जो भी योजनाएं होती है, जो हमारे जनता के लिए है, उनके भलाई के लिए, वो सारा योजना होता है और ईमानदारी पूर्वक होता है। कठिनाई जहाँ तक ये है कि ऐसी कोई कठिनाई नहीं है, कठिनाई आती है लेकिन उसका फिर समाधान हम लोग स्थानीय स्तर से कर लेते हैं। और कुछ कुछ है, जैसे कि अब हम मान लीजिए कि न्यू को जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र देना है तो इसमें कठिनाई आ रही है। अभी हमारे राज्य शासन के द्वारा एक इसमें परिवर्तन कर दिया गया है कि प्रखंड स्तर पर एक उसमें कर दिए गए हैं जो रजिस्ट्रार कहलाते हैं, उनके द्वारा ही उनको दिया जा रहा है जन्म प्रमाण पत्र या मृत्यु प्रमाण पत्र, जिसमें परेशानी आती है। ग्राम panchayat का मतलब होता है, पंचायती राज व्यवस्था का मतलब ही होता है कि आप इन मामूली सा चीज़, छोटा छोटा चीज़, जो एक बच्चा जब जन्म लेता है तो उसका सबसे पहला अधिकार उसको प्राप्त होता है जन्म प्रमाण पत्र के तौर पर, और वो उनके गार्जियन को लेने में काफ़ी परेशानी होती है। पहले यहाँ पे व्यवस्था था तो हम लोग ग्राम panchayat स्तर पे आईडी से जनरेट करके उसका जांच पड़ताल करके उसको दे दिया करते थे। हॉस्पिटल में भी ये व्यवस्था अभी नहीं है। मैंने हॉस्पिटल प्रभारी से भी बात किया, रेफरल प्रभारी से, उन्होंने भी कुछ इसमें असमर्थता जताई कि नहीं परेशानी तो हो रही है। तो ये एक परेशानी है, लेकिन अब इसमें हम चाहेंगे कि सरकार इस पर ध्यान दे और पुनः इसको ग्राम panchayat में ये दे आईडी, चूँकि ग्राम panchayat ही लोगों का जो है वो पहला ऑफिस है, पहला कार्यालय है, और ये बहुत साधारण सा चीज़ है और उसको ग्राम panchayat से ही मिलना चाहिए।
जी, माननीय मुख्यमंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट है जनरल, क्या आपके panchayat में वो धरातल पे है?
देखिए, ड्रीम प्रोजेक्ट तो उनका है, उनका सोच तो विजन बहुत अच्छा था माननीय मुख्यमंत्री जी का, लेकिन एक उनमें कमी है कि वो सच्चाई से क्यों नहीं, पता नहीं क्यों नहीं दूर दूर भाग जाते हैं। हमारे यहाँ 19 पेयजल योजनाएं हैं और 19 चम्मच लोग पानी नहीं पी पाते हैं उसका, और लगभग 19 करोड़ रुपया सरकार का उसमें व्यय हुआ है। मैंने कई बार संबंधित पदाधिकारी को, जो हमारे उसके संवेदक हैं, उनसे बात किया, कई बार उसको सुधारना चाहा कि लोग उसका पानी पी सकें, लेकिन बिल्कुल फेलियर रहा। हकीकत यही है कि मैं स्वयं भी, मेरे यहाँ भी लगा हुआ है, लेकिन एक गिलास पानी चाहकर भी नहीं पी पाता हूँ। और ये कोसी क्षेत्र में मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये किया गया था आयरन मुक्त योजना, लेकिन बड़ा दुख के साथ कहना पड़ता है कि ये आयरन युक्त योजना है और पूरी तरह से ये पानी पीने के लायक है नहीं, पशु तक नहीं पीते हमारे यहाँ पानी।
जी, शिक्षा की कैसी व्यवस्था आपके panchayat में?
देखिए, शिक्षा का जो व्यवस्था होना चाहिए, जिस क्वालिटी के शिक्षक होना चाहिए, उस क्वालिटी, उस स्तर के शिक्षक नहीं है। कहीं ना कहीं तो चयन प्रक्रिया में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी हुआ है। आपने दक्षता प्रमाण पत्र दिया, किस आधार पे दक्षता प्रमाण पत्र दे दिया जिसको एक आवेदन लिखने नहीं आता है? मैं बोलता हूँ लिखो एक आवेदन छुट्टी का कि सेवा में श्रीमान मुखिया ग्राम panchayat दमेली मुझे छुट्टी चाहिए, वो नहीं लिख पाता है। तो आप दक्ष कैसे कर दिए उसको? ये बहुत बड़ा सवाल है गवर्नमेंट के से मेरा कि आपने उसको दक्षता प्रमाण पत्र किस आधार पर दे दिया जब वो दक्ष नहीं है।
जी, स्वास्थ्य, शिक्षा, स्वास्थ्य की कैसी व्यवस्था आपके panchayat में?
ये स्वास्थ्य का ये है कि सुई डालने के लिए डॉक्टर को नहीं आता है, वो यहाँ पे डॉक्टरी कर रहे हैं। डॉक्टर एक हैं, वो भी कभी आते हैं कभी नहीं आते हैं। हम लोग परेशान हैं, बोलते बोलते हर मीटिंग में बोलते हैं, तो बार बार शासन के द्वारा, स्थानीय पदाधिकारी के द्वारा, सिविल सर्जन के द्वारा बताया जाता है कि क्या करें, है ही नहीं डॉक्टर, मजबूरी है। कि बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बार लिखित से, मौखिक से, और ये हमारा जो समिति, panchayat समिति की बैठक होती है, उसमें जिला स्तर पर बैठक होती है, उसमें इस बात को उठाया गया है, लेकिन सब कोई असमर्थता जताते हैं कि डॉक्टर ही नहीं है तो कहाँ से डॉक्टर दें।
क्या कभी लिखित रूप में आवेदन दिए हैं आप लोग? थोड़ा सा विकास के मुद्दे पे आते हैं। पंद्रहवीं सिस्टम और मनरेगा से क्या क्या विकास का कार्य हुआ आपके रीजन में?
देखिए, मनरेगा से तो बहुत स्तर पे, ज़्यादा स्तर पे वृक्षारोपण का कार्य हुआ है, पोखर का निर्माण हुआ है और पूर्व में बहुत बांध मरम्मती ये सब का काम हुआ था। अभी जो है वर्तमान में भी वृक्षारोपण का काम चल रहा है, पो, पोखर का है जो अमृत सरोवर, उसका उड़ाई का काम चल रहा है। और जैसे अभी एक कचरा प्रबंधन डब्ल्यू पी जिसको बोलते हैं, वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है, उसका एक बना हुआ है, वो सब काम चल रहा है।
जी,
और ढलाई का कार्य होता है, नाला निर्माण होता है, ये सब जो भी है काम।
यानी विकास हुआ है आपके panchayat में।
बिल्कुल विकास हुआ है और विकास होते रहेगा जब तक सरकार फंड मुहैया कराते रहेगी या फिर हम लोगों से जब तक इस मुद्दे में हम लोगों से मदद मांगते रहेगी, हम लोग अपना योजना, कार्य योजना बना के देते रहेंगे और हो रहा है, काम हो रहा है।
जी, हमारे चैनल के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री बिहार सरकार से क्या विशेष मांग रखना चाहते हैं अपने panchayat के विकास के लिए, अपने अधिकार के लिए, अपने मानदेय के लिए और अपनी सुरक्षा के लिए?
माननीय मुख्यमंत्री बिहार सरकार से मैं सिर्फ यही चाहता हूं कि पंचायती राज व्यवस्था को पंचायती राज व्यवस्था कायम कराने में योगदान दे। जो सपना था बापू का पंचायती राज व्यवस्था का, हकीकत में वो है नहीं। हमारे ग्राम panchayat के लोग हमेशा कि जैसे मैं आपको बताया पहले भी कि एक जन्म प्रमाण पत्र के लिए उनको भटकना पड़ता है, पेंशन के लिए अगर कोई गड़बड़ी आज हो जाए, खाता का अभी आज एक महिला आई थी, उनका खाता में गड़बड़ी हो गया, वो हम यहाँ से नहीं ठीक कर सकते हैं। हम बी डी ओ साहब को कहते हैं, वो बोलते हैं यहाँ से नहीं होगा, पटना से होगा। तो हम चाहते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी से कि बिल्कुल सिंगल सिस्टम, विंडो सिस्टम आप करिए, जिससे कि जनता को राहत हो। और आपका ये विजन, आपका ये सोच है कि हम अपने जनता को आराम दें, उनको हर चीज़ में परेशानी से मुक्त करें, लेकिन एक्चुअली में ये हो नहीं पाता है। तो इस और इनको थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि वो panchayat से बाहर नहीं जाएं, उनका सारा काम घर बैठे यहीं पे हो जाए, चाहे वो अंचल से संबंधित हो, चाहे वो ब्लॉक से संबंधित हो, चाहे वो स्वास्थ्य शिक्षा से संबंधित हो, या जो भी उनका एक छोटा मोटा जो भी काम है वो यहीं पर हो जाए, panchayat स्तर पर ही उनका समाधान हो जाए।
मैं ये मांग चाहता हूँ। और रही बात कि आप मानदेय या ये सब, ये कोई बहुत बड़ा मामला नहीं है, क्योंकि आप खुद स्वयं खड़े होते हैं, जनता के बीच में जाते हैं कि भैया आप हमको वोट दीजिए, आप हमारा, आपका हम जनसेवक बनेंगे, आपका हम मुखिया बनेंगे। तो इसमें फिर मांग नहीं करना चाहिए कि हमको ये वेतनमान मिलेगा तो हम मुखिया बनेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। रही वित्तीय, आपको अगर वित्तीय प्रभार मिलता है तो अच्छा, नहीं मिलता है तो अच्छा। जो व्यवस्था है शासन के व्यवस्था में शासन को मदद करना चाहिए और हर स्तर पे अपने जनता के लिए खरे उतरना चाहिए। मुखिया का ये दायित्व होता है। तो मैं अपने काम से खुश हूँ और मैं यही चाहूँगा सरकार से कि पुनः जो है लोगों के लिए काम आसान करे, सिंगल विंडो सिस्टम करे, जो उनको यहीं से घर बैठे ही ग्राम panchayat स्तर से, ग्राम panchayat कार्यालय से ही उनका सारा समाधान हो जाए।
सुरक्षा के लिए भी कुछ कहना चाहेंगे आप लोग?
सुरक्षा के लिए ऐसा है कि जैसे यहाँ पर चाहेंगे कि कुछ ना कुछ हर ग्राम panchayat में पाँच दस करके चौकीदारों की संख्या बढ़ाई जाए, उनकी बहाली हो। और अंचल अमीन, अभी क्या होता है कि कोई भी मापी पैमाइश होता है तो अंचल अमीन पे हम लोग निर्भर होते हैं। panchayat स्तर पर एक अमीन की बहाली जरूर हो, इससे क्या होगा कि एक रोजगार भी क्रिएट होगा और panchayat स्तर पे एक अमीन भी आ जाएंगे। तो ये होना चाहिए panchayat स्तर पे।
आपने सुना इस panchayat के मुखिया थे अमित जी। इस panchayat में सबसे बड़ी समस्या है शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर के। ये चाहते हैं हमारे चैनल के माध्यम से सरकार तक ये बात पहुंचे और इस panchayat में जल्द से जल्द जो जो शिक्षक हैं उनकी जो शिक्षक यहाँ पे जितने प्रकार के शिक्षक हैं वो किस प्रकार से बहाली होकर आए हैं मुखिया जी के कहने के अनुसार, वो सरकार उस पर जल्द से जल्द संज्ञान ले। कैमरामैन अनुपम के साथ अमित कुमार, bihar news.